हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आपकी डॉक्टर डॉक्टर ज्योति पांडे। जब भी कभी दांतों से या उनके मसूड़ों से खून आता है तो आसपास के लोग जिनसे भी आप बात करते हैं, अपनी प्रॉब्लम को शेयर करते हैं, वो बड़ा ही जल्दी अपना जजमेंट दे देते हैं कि अरे आपको तो पायरिया हो गया है, अब पायरिया का कोई इलाज नहीं है, अब आप ठीक नहीं हो सकते हैं, आपके दांत हिल जाएंगे, उम्र से पहले टूट जाएंगे। तो आज मैं इसी पायरिया के बारे में आपसे पूरी डिस्कशन करने वाली हूँ कि ये पायरिया होता क्या है, इसका लक्षण क्या होता है, इसके सिम्टम्स क्या होते हैं और अगर किसी को पायरिया हो जाए तो फिर उसे कैसे ट्रीट किया जाता है, उसे कैसे ठीक किया जाता है। तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। सबसे पहले कि इस पायरिया को हम लोग वैज्ञानिक या फिर साइंटिफिक भाषा में periodontitis बोलते हैं। पेरियो मतलब होता है अराउंड, और उन अराउंड में जितने भी बोन्स होती हैं या लिगामेंट्स होती हैं जो दांत को अच्छे से पकड़ने का काम करती हैं, उसमें इन्फ्लामेशन हो जाता है, जिसकी वजह से दांतें कमज़ोर हो जाती हैं और मसूड़े से खून आने लगता है। तो इसी को हम लोग periodontitis, जिसको कि आप लोग आम भाषा में पायरिया बोलते हैं। पायरिया का इलाज बिल्कुल संभव है। अगर आप अपने समय पे अपने डेंटिस्ट से मिल लेते हैं, उसका अच्छे से treatment करा लेते हैं, तो आपके दांत बिल्कुल मजबूत हो जाते हैं। तो हम लोग पायरिया के कारण के बारे में जानेंगे कि कौन से ऐसे कॉज होते हैं जिसकी वजह से ये जो periodontitis की जो प्रॉब्लम है वो लोगों में होती है। तो सबसे पहला रीज़न यही है पुअर oral hygiene. अच्छे से आप अगर अपने मुंह को साफ़ नहीं रखते हैं और जब भी आप खाना खाते हैं अच्छे से कुल्ला नहीं करते हैं, फूड का जो डिपोजिशन है वो दांतों के ऊपर हो जाता है, तो धीरे धीरे क्या होता है कि यही फूड पार्टिकल्स जो है वो दांतों के ऊपर चिपक करके प्लाक का फॉर्मेशन करने लगते हैं। ये प्लाक जो है वो बहुत ज़्यादा कैल्सिफाइड हो जाता है और फिर कैलकुलस बन जाता है। ये कैलकुलस अगर दांतों के ऊपर डिपॉजिट हो गया है तो फिर वहाँ के मसूड़े धीरे धीरे नीचे जाने लगेंगे, मसूड़ों में सूजन हो जाएगी, मसूड़े टेंडर हो जाएंगे। मतलब कि जैसे ही आप मसूड़ों को जब छूते हैं तो आपको दर्द फील होगा। जैसे ही आप उनमें कोई भी चीज़ जैसे हार्ड ब्रश अगर कर दिए तो फिर वहाँ पे bleeding होना शुरू हो जाएगा। मसूड़ों से कभी-कभी तो पस भी आने लगता है। जब आप उसको ऐसे दबाते हो तो वहाँ से वाइट कलर का पस डिस्चार्ज होने लगता है। गम रिसेशन होने लगेगा। गम रिसेशन का मतलब मसूड़े नीचे जाने लगेंगे। वहाँ के जो बोन होती है जो अच्छे से मजबूती से दांतों को पकड़ने का काम करती हैं, वो जो बोन है उसमें लॉस होने लगेगा, जिसकी वजह से दांत जो है वो अपने ही जगह पे हिलने लगेंगे। उसमें grade one, grade two, grade three mobility जो है वो आने लगेगी। तो एक दांत के सफाई अगर आप अच्छे से नहीं करते हो तो इतनी सारी प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसीलिए अगर आप जब भी खाना खाते हो तो अपना अच्छे से आप कुल्ला रखो या फिर कोई भी ऐसा फ्रूट यूज़ करो जिसको कि चबा करके खाने से आपका जो दांत का ऊपर का जो लेयर है, जो फूड पार्टिकल जहाँ चिपकता है, वो क्लीन हो जाए, तो आपकी बहुत बड़ी प्रॉब्लम जो है वो पहले ही सॉल्व हो जाएगी। सेकेंड रीज़न होता है हार्ड brushing करना। जैसे बहुत सारे लोग हैं जो कि बहुत जो देर तक और बहुत हार्ड ब्रश को करना पसंद करते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि सॉफ्ट ब्रशेज जब आप यूज़ करते हो तो उससे आपके दांत साफ़ नहीं होते हैं। तो ये एक गलत फहमी है। आपको एकदम सॉफ्ट सा ब्रश यूज़ करना चाहिए हमेशा अपने दांतों की सफाई के लिए और बहुत जेंटली प्रेस करना चाहिए। टेक्निक एकदम सही होनी चाहिए ब्रश करने की। अगर आप गलत टेक्निक से ब्रश करते हो और मसूड़े, जिससे मसूड़ों को चोट लग जाता है, मसूड़ों में सूजन हो जाता है, फिर वही प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है, मसूड़े में सूजन होगा, पीरियोडोंटल लिगामेंट जो कि दांत और मसूड़ों को अच्छे से पकड़ने का काम करते हो वो इन्फ्लेम्ड हो जाएंगे, periodontitis हो जाएगा, जिसकी वजह से बहुत सारे प्रॉब्लम होने लगेंगे। थर्ड रीज़न होता है कि अगर कोई भी डायबिटिक पेशेंट है तो उनमें ऑलरेडी डायबिटिक वाले लोगों में अक्सर ये होता है कि मसूड़े कमज़ोर हो जाते हैं, जिसकी वजह से pyorrhoea या periodontitis होता है। कुछ लोग हैं जो कि कार्डियक की जो डिजीज़ेज़ होती हैं, जो जैसे कि हार्ट से रिलेटेड जितनी भी बीमारियां हैं उनसे रिलेटेड जो दवाइयाँ होते हैं, जब वो इंटेक करते बहुत लंबे समय तक तो उनमें भी periodontitis की प्रॉब्लम जो है वो हो जाती है। बहुत सारे लोग जिनमें कि शुरुआती लक्षणों में जैसे कि ब्लड प्रेशर अचानक से बढ़ जाता है और वो इस चीज़ को इग्नोर करते हैं तो उनमें भी मसूड़ों से खून आने लगता है, या फिर जिसमें भी प्लेटलेट्स की कमी होती है, प्लेटलेट सेल्स होती है, प्लेटलेट्स हमारे ब्लड की एक सेल होती है, अगर उसकी कमी हमारे बॉडी में अगर हो जाती है तो भी हमारे मसूड़े से खून आने लगता है। पर हम लोग इसको pyorrhoea में इंक्लूड नहीं करेंगे। pyorrhoea के लिए बोन लॉस और गम रिसेशन ज़्यादा ज़रूरी होता है। ये तो थे सारे रीजन की जिसकी वजह से आपको pyorrhoea होता है या फिर periodontitis होता है। अब इसके सिम्टम्स के बारे में बात करते हैं। तो सबसे शुरुआती सिम्टम्स तो यही देखने को मिलता है कि मसूड़े से खून आने लगता है, कि मसूड़े आपके बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं, उनमें सूजन हो जाती है, मतलब स्वेलन हो जाते हैं, वो बहुत ही ज़्यादा ब्राइट कलर के दिखाई देते हैं, ब्राइट red कलर के। जैसे ही अगर ब्रश वगैरह कुछ आप करते हो और उसमें चोट लग जाता है तो उसमें बहुत ही ईजिली खून निकलने लगता है। और आप जब उसको मसूड़े को प्रेस करते हैं तो वहाँ से आपको पस डिस्चार्ज भी होने लगता है। कभी-कभी बोन लॉस बहुत ज़्यादा होने लगता है, दांतें जो हैं वो अपने से ही हिलना शुरू हो जाती हैं। और जब आप अंदर उसको अच्छे से दांतों के अंदर नीचे वाले लेवल में देखते हैं, निचली जबड़े में जब अंदर की तरफ आप दांतों को देखते हैं तो वहाँ पे आपको एकदम पत्थर के जैसा कुछ जमा हुआ महसूस होता है, जिसको कि हम लोग कैलकुलस बोलते हैं। वहाँ पे डिपोजिशन बहुत ज़्यादा हो जाता है, अजीब सा महक बनने लगता है मुंह में, एक अनप्लीजेंट सा पेन होता है, ऐसा दर्द जिसको कि आप बयान भी नहीं कर सकते कि आपको किस तरीके का दर्द हो रहा है, ऐसा कुछ होने लगता है periodontitis के केस में।
अब हम लोग इसके treatment के बारे में बात करते हैं। तो treatment में सबसे पहला होता है केयर। आप कितना ज़्यादा केयर करते हैं अपने मुंह की, वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। आपको प्रॉपर अच्छे से brushing करनी है, आपको अपना oral hygiene अच्छे से मेंटेन करना है। अल्टरनेटिव डेज़ में आपको माउथ वॉश ज़रूर यूज़ करना चाहिए। अगर ये अल्कोहल फ्री है तो बहुत अच्छी बात है। और आपको flossing भी करना चाहिए ताकि दो जब दांत के बीच का जो पार्ट होता है वहाँ पे भी कोई भी फूड पार्टिकल का डिपोजिशन ना हो, कैलकुलस का फॉर्मेशन ना हो। आपको हर छः महीने पे आपको dental चेकअप बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि कुछ कुछ गंदगी ऐसी होती है जो आप कितनी भी brushing करेंगे अच्छे से या flossing करेंगे वो आपसे नहीं हटेंगे। तो उसको रिमूव करने के लिए आपको डेंटिस्ट की ज़रूरत पड़ती है। वहाँ पे अल्ट्रासोनिक स्केलर होता है, उसके द्वारा आपके दांतों को अच्छे से साफ़ किया जाता है। कुछ केसेस ऐसे होती हैं जिसमें कि बहुत ज़्यादा ही डीप मसूड़े के नीचे कैलकुलस जो है वो इकट्ठा हो जाता है, तो वहाँ पे रूट प्लानिंग भी किया जाता है। तो वो सारा जो है वो आपके डेंटिस्ट ही आपका करेंगे। आप घर पे रह के गुनगुने पानी नमक से पर डे एक बार कुल्ला कर सकते हैं, जिससे कि आपका मसूड़ा जो है वो हमेशा हेल्दी बना रहे। आप जेंटल मसाज कर सकते हैं मसूड़ों के ऊपर, जिससे कि आपके मसूड़े हेल्दी रहें, उनमें ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छे से रहे। ऑयल पुलिंग कर सकते हैं, जिसके लिए मैंने एक अलग से वीडियो बनाया है अपने चैनल पे कि ऑयल पुलिंग के क्या-क्या बेनिफिट्स होते हैं। ये एक आयुर्वेदिक treatment है, इसको अगर आप अपने घर पे करेंगे तो इससे आपको कोई नुकसान नहीं होगा। और अगर आपके दांत साफ हैं तो आपके मसूड़े बिल्कुल हेल्दी बने रहते हैं। लेकिन अगर एक बार आपका दांत गंदा हो जाता है, उसके बाद अगर आप कोई भी घरेलू उपाय करेंगे तो ये सब घरेलू उपाय आपको काम नहीं आएंगे। आपको पहले अपने दांत को साफ़ करवाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। Periodontitis का जो केस होता है, माइल्ड कंडीशन में पहुंचते हैं अपने डेंटिस्ट के पास और आपको न्यूट्रिशनल कोई भी डिफिशियंसी की वजह से अगर आपको periodontitis हुआ है या pyorrhoea हुआ है तो आपके डेंटिस्ट आपके लिए विटामिन सी और विटामिन डी के जो सप्लीमेंट्स होते हैं वो आपको देंगे। आपके लिए एक अच्छा सा ऑइंटमेंट देंगे जो आपके लिए जेंटली मसाज आप उसके साथ करेंगे। और कुछ medicine होती हैं जो bleeding को रोकने के लिए होती हैं, आपके मसूड़ों को नॉर्मल करने के लिए होती हैं। कुछ एंटीबायोटिक्स, कुछ एंटी इन्फ्लामेटरी, एंटासिड, ऐसे कुछ medicine जो हैं वो आपके डेंटिस्ट आपको प्रिस्क्राइब करते हैं बहुत ही कम दिनों के लिए, मेनली फाइव टू सेवन डेज़ के लिए। लेकिन कुछ विटामिन्स की जो सप्लीमेंट्स होते हैं उसको आपको दो महीने, डेढ़ महीने, हो सकता है तीन महीने तक भी आपको प्रिस्क्राइब किया जाए। आपको हैबिट्स को सही करने के लिए बोला जाएगा, आपको विटामिन से रिच, प्रोटीन से रिच और मिनरल से रिच डाइट फॉलो करने के लिए बोला जाएगा और आप कुछ ही दिनों में अपने इस pyorrhoea से छुटकारा पा लेते हैं। लेकिन बहुत सारे ऐसे पेशेंट होते हैं जो कि बिल्कुल सीवियर कंडीशन, सीवियर स्टेज में पहुंचते हैं, तो उस कंडीशन में उनके दांते जो हैं वो बिल्कुल आप हिलते डुलते रहते हैं, ग्रेड थ्री mobility आ जाती है।
फिर ग्रेड थ्री mobility में डेंटिस्ट कुछ नहीं कर सकते हैं, वो आपके दांतों को एक्सट्रैक्ट कर देते हैं, एक्सट्रैक्शन करके उसको हटा देते हैं, निकाल देते हैं। उसके बाद या तो आपको डेंचर के लिए बोला जाएगा या तो आपको कैपिंग के लिए बोला जाएगा। वो डिपेंड करता है कि आप periodontitis है वो कौन सी है, लोकलाइज है या फिर जनरलाइज हो चुकी है, उस पर डिपेंड करता है। तो इस तरीके से periodontitis जो है ऐसा बहुत ज़्यादा कोई डरने की चीज़ नहीं है। pyorrhoea ऐसा कुछ नहीं है कि अगर वो स्टार्ट हो गया तो वो ठीक नहीं हो सकता है। इस भ्रम को आपको अपने माइंड से बिल्कुल हटा देना है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनके दांत जो हैं वो कैलकुलस की वजह से ही आपस में सटे हुए हैं और उनके बीच में इतना ज़्यादा प्लाक का फॉर्मेशन या इतना ज़्यादा कैलकुलस का फॉर्मेशन हो चुका है कि अगर उनकी सफाई की जाती है तो उनके दांत जो है वो हिलने लगते हैं। ये मिथ जो है वो यहीं से आता है कि दांत साफ़ करने से जो है दांत हिल जाते हैं। तो दांत साफ़ करने से दांत नहीं हिलते हैं। दांत के बीच में अगर कैलकुलस है जिसकी वजह से आपके दांत आपस में बंधे हुए हैं तो उसकी वजह से दांत हिलते हैं। तो ये तो वैसी बात हो जाएगी कि दांत आप या तो कैलकुलस को छोड़ दो, साफ़ मत कराओ तो भी आपके दांत खराब होने हैं, साफ़ कराओगे तो भी होने हैं। तो इसमें ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। अगर मुंह में गंदगी है तो उसको आपको साफ़ रखना ज़रूरी है या उसको आपको डेंटिस्ट के पास जाके सफाई कराना ज़रूरी है। आप अगर oral hygiene को लेके बहुत ज़्यादा अवेयर हैं तो आपकी पहली प्राथमिकता यही होती है कि हर छः महीने के बाद अपने डेंटिस्ट से ज़रूर मिलना चाहिए, ताकि कोई भी इनिशियल प्रॉब्लम स्टार्ट होती है तो आपको उसी समय पता चल जाए और आप उसको बहुत ही सिंपल वे में आप उसको ठीक करा सकें। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपके साथ शेयर करते रहेंगे, मिलते रहेंगे आपसे हमेशा। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, अपने आसपास के लोगों का ख्याल रखिएगा। अगर ये मेरी वीडियो आपके लिए थोड़ी भी लाभदायक हुई होगी तो ऐसे लोगों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा जो लोग इनसे जूझ रहे हैं या जो लोगों में इसकी प्रॉब्लम हो चुकी है। फिर मिलते रहेंगे आपसे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।